Hello everyone, welcome to MM Academy. मैं हूं Shashank Lakhera. तो भाई daily news analysis Indian Express 24 June 2022, कल से लेके आज तक जो भी जो है न्यूज़ पब्लिश हुई है उन सबको जो है हम यहाँ पे देखेंगे और कौन-कौन से जो है आर्टिकल पब्लिश हुए हैं जो कि हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो भाई इंडियन एक्सप्रेस अगर आप देखते हो तो कुछ इस तरीके का फ्रंट आपको आज देखने को मिलेगा। तो मेनली यहाँ पे जो है अ, जो महाराष्ट्र में क्राइसिस चल रहा है उसके बारे में यहाँ पे बताया गया और फ्लोर टेस्ट की जो है बात की गई है कि फ्लोर टेस्ट जो है यहाँ पे होगा। ठीक है, अब मेनली अगर आप देखोगे तो फ्लोर टेस्ट होता क्या है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा एक कंपोजिट फ्लोर टेस्ट भी आपको देखने को मिलेगा। तो अलग-अलग तरीके के फ्लोर टेस्ट होते हैं, उनके बारे में भी हम बात करेंगे। इसके अलावा Russia says happy to help India bid to 2036 Olympics की जो है यहाँ पे बात की जा रही है। अब देखो 2020 में जो ओलंपिक्स है वो टोक्यो में होने थे, 2024 में होना थे लॉस एंजलिस, 2024 में होना है पेरिस में, मतलब फ्रांस में। इसके अलावा 2028 में होना है लॉस एंजलिस जो कि अमेरिका में है। अब दो हज़ार जो, अ, छत्तीस के ओलंपिक्स हैं उसके बारे में जो है यहाँ पे बात की जा रही है। ना देखो, अ, इस पे जो है इंडिया ने यहाँ पे बिड किया है कि इंडिया में जो है ओलंपिक्स यहाँ पे होने चाहिए, इंडिया जो है इसको होस्ट करेगा, तो इसको जो है हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। ना आगे अगर हम देखते हैं तो सबसे इंपॉर्टेंट आर्टिकल है how to train a Karmayogi. कम कर्मयोगी जो स्कीम है वो बेसिकली क्या थी, भारत सरकार ने मिशन कर्मयोगी प्रोग्राम को जो है यहाँ पे लॉन्च किया हुआ है और इसको रिसेंटली जो है करीब 47 मिलियन डॉलर का जो है बूस्ट मिला है वर्ल्ड बैंक से। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। और किस तरीके से, अ, जो कर्मयोगी है यहाँ पे डेवलप किया जाएगा, और यहाँ पे ये भी बताया गया कि सिर्फ सिविल सर्विसेज के जो मतलब सिविल सेवा अधिकारी जो है सिर्फ उनको यहाँ पे डेवलप करने की ज़रूरत नहीं, सिर्फ उन्हीं को यहाँ पे प्रशिक्षण देने की ज़रूरत नहीं है, हमें पॉलिटिकल लेवल पे भी जो है यहाँ पे काम करना होगा, क्योंकि अल्टीमेटली पॉलिसी मेकिंग का जो काम है, जो लॉ जो यहाँ पे बनाए जाते हैं वो जो है आपको कहाँ पे मतलब संसद में, अ, जो है यहाँ पे बनाए जाते हैं, तो मेनली उनको भी जो है यहाँ पे डेवलप करने की ज़रूरत है, उस पर भी जो है यहाँ पे बात की गई है। इसके अलावा अगर आप देखोगे तो सिर्फ इन लोगों को ही नहीं, और भी जो बेसिकली और भी जो लोग हैं, तहसीलदार हैं, पटवारी हैं, उनके बारे में भी यहाँ पे जो है बात की गई है, तो उसके बारे में भी जो है हम यहाँ पे बात करेंगे। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो सबसे इंपॉर्टेंट आपको जो है यहाँ पे फ्लोर टेस्ट देखने को मिलेगा। फ्लोर टेस्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा इस चीज़ को यहाँ पे समझ लो कि इंडिया की जो टेक्निकल टीम है वो काबुल एम्बेसी रिसेंटली पहुंची है। इंडियन एयरफोर्स ने जो है, अ, बेसिकली भारत सरकार ने रिलीफ पैकेज जो है यहाँ पे दिया हुआ है, भेजा हुआ है, क्योंकि आपको पता होगा कि जो अफगानिस्तान है वहाँ पे बहुत ही मेजरली अर्थक्वेक जो है देखने को हमको मिला है, और इतना ये लेथल अर्थक्वेक था कि, अ, अ, बेसिकली यहाँ पे अगर आप देखोगे तो 1000 से ज़्यादा लोग की जान गई है। तालिबान तो यहाँ पे यही क्लेम करता है कि 1000 से ज़्यादा लोग यहाँ पे मरे हुए होंगे। इसके अलावा 15 से ज़्यादा लोग जो है घायल हैं और उनको जो है यहाँ पे रेस्क्यू किया जा रहा है। तो भारत ने जो है एड यहाँ पे प्रोवाइड करी है। ठीक है, तो बेसिकली रिसेंटली इंडिया का जो कंसाइनमेंट है वो कहाँ पहुँचा है, वो अफगानिस्तान जो है पहुँचा है। और ऐसा बताया जाता है कि 1000 से ज़्यादा लोगों की जो है यहाँ पे डेथ हुई है। तो भारत सरकार ने काफ़ी सारी चीज़ें जो है यहाँ पे भेजी है और अपनी टेक्निकल टीम को भी जो है वहाँ पे डिप्लॉय किया है। तो ह्यूमैनिटेरियन एड जो है भारत डिलीवर कर रहा है।
इसके अलावा मॉनिटर भी जो है यहाँ पे किया जा रहा है कि एक्चुअली में सिचुएशन क्या है। आपको पता होगा कि अगस्त में ही जो एम्बेसी है उसको जो है यहाँ पे बंद कर दिया गया था, लेकिन फाइनली अभी अगर आप देखो तो इंडिया और अफगानिस्तान के रिलेशन जो है थोड़ा बहुत ठीक होते हुए नजर आ रहे हैं। नाउ नेक्स्ट अगर हम बात करें तो फ्लोर टेस्ट, समझ लो कि फ्लोर टेस्ट आखिर होता क्या है। देखो हो क्या रहा है आज के समय महाराष्ट्र की गवर्नमेंट में, एक तरफ उद्धव ठाकरे हैं और एक तरफ आपको जो है शिंदे देखने को मिलेंगे। अब हो क्या रहा है, शिंदे के साथ काफ़ी सारे जो है विधायक आपको देखने को मिलेंगे। इसके अलावा उद्धव ठाकरे के साथ भी कुछ सारे विधायक हैं और इन्होंने जो है जो चीफ मिनिस्टर हाउस है उसको जो है यहाँ पे क्या कर दिया है, लीव कर दिया है, ठीक है। अब देखो होता क्या है कि फ्लोर टेस्ट जो है इसलिए यहाँ पे किया जाता है गवर्नर को ये भरोसा दिलाने के लिए कि भैया हाँ जो विधायक है वो मेरे साथ है, ठीक है। तो इसलिए जो है अपनी मेजोरिटी को प्रूव करने के लिए फ्लोर टेस्ट किया जाता है। यहाँ पे आप देख भी सकते हो floor test primary taken whether executive enjoys the confidence of legislature, a constitutional, it is an constitutional mechanism, ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल मैकेनिज्म है। इसके अंडर में चीफ मिनिस्टर को जो है अपॉइंट किया जाता है, मतलब गवर्नमेंट जो है, गवर्नर जो है अपॉइंट करता है। और गवर्नर यहाँ पे चीफ मिनिस्टर से पूछ सकता है कि भैया अपनी मेजोरिटी को जो है यहाँ पे प्रूव करो फ्लोर में, मतलब लेजिस्लेटिव असेंबली का जो फ्लोर है वहाँ पे अपनी मेजोरिटी को जो है प्रूव करो कि जो ये सब विधायक हैं ये तुम्हारे साथ है या नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे होता क्या है कि अगर सिंगल पार्टी मेजोरिटी जो है, मेजोरिटी ऑफ सीट्स उसके पास है, मतलब ज़्यादा विधायक उसके पास है हाउस में, तो गवर्नर क्या करेगा, उसी पार्टी के लीडर को चीफ मिनिस्टर अपॉइंट कर देगा। लेकिन अगर मेजोरिटी यहाँ पे क्वेश्चन में है, मतलब लीडर ऑफ पार्टी जो है ये क्लेम करता है कि भैया एक वोट ऑफ कॉन्फिडेंस हो गया या मेजोरिटी जो है यहाँ पे प्रूव कर देगा, या जितने भी लोग यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं उन पे वोटिंग होती है, तो अगर वो जो है यहाँ पे साबित नहीं कर पाता, वो फेल हो जाता है फ्लोर टेस्ट में, तो उसके बाद होगा कि चीफ मिनिस्टर को जो है यहाँ पे रिजाइन करना होगा, ठीक है, क्योंकि वो यहाँ पे फेल हो गया अपनी मेजोरिटी को प्रूव करने में, ठीक है। तो ये जो है फ्लोर टेस्ट कहलाता है और ये दोनों जगह आपको देखने को मिलेगा, पार्लियामेंट में भी और स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में भी जो है आपको देखने को ये मिलेगा। इसके अलावा एक कंपोजिट फ्लोर टेस्ट भी होता है, एक अनदर टेस्ट भी है जिसको कंपोजिट फ्लोर टेस्ट कहा जाता है। मेनली इसको जब कंडक्ट किया जाता है जब एक से ज़्यादा लोग जो है यहाँ पे सरकार की जिम्मेदारी लेके चलते हैं, ठीक है। जब मेजोरिटी यहाँ पे क्लियर नहीं होती, मतलब मान लो एक गठबंधन की सरकार है, तो आप उसमें यहाँ पे ये कह सकते हो कि हाँ भैया एक कंपोजिट फ्लोर टेस्ट जो है यहाँ पे किया जाएगा, मतलब सभी लोग जो है यहाँ पे क्या करेंगे, वोटिंग जो है देंगे। अब मेजोरिटी मान लो क्लियर नहीं तो गवर्नमेंट क्या करेगा, स्पेशल सेशन जो है यहाँ पे बुलाएगा और मेजोरिटी को जो है यहाँ पे बेसिकली जो है यहाँ पे कोशिश करेगा कि मेजोरिटी जो है अपनी यहाँ पे बताओ। तो मेजोरिटी जो है यहाँ पे काउंट की जाएगी, प्रेजेंट वोटिंग के थ्रू यहाँ पे की जाएगी, ठीक है। वॉइस वोट भी यहाँ पे हो सकता है। इसके अलावा मेंबर जो है ओरली यहाँ पे रिस्पॉन्ड नहीं करते तो वोटिंग के थ्रू जो है यहाँ पे किया जाता है। कुछ लेजिस्लेचर जो यहाँ पे एबसेंट भी होंगे और उनको जो है यहाँ पे अधिकार होगा कि वो जो है वो यहाँ पे चूज भी कर सकते हैं कि वो जो है यहाँ पे वोट नहीं करना चाहते। इसके अलावा अगर आप दोगे तो वोटिंग जो है यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक गैजेट, बैलेट, स्लिप्स के थ्रू जो है यहाँ पे की जाती है और यहाँ पे भी जो है अपनी मेजोरिटी को प्रूव करना होता है। लेकिन यहाँ पे अगर आप दोगे तो in case of tie speaker can also cast his vote. लेकिन बात यहाँ पे ये आती है कि फ्लोर टेस्ट वगैरह में कौन जो है यहाँ पे जो है उसका मतलब स्पीकर यहाँ पे होगा, तो मेनली कौन उसका हेड होगा, तो प्रोटम स्पीकर जो है यहाँ पे होता है, ठीक है। तो गवर्नर जो है यहाँ पे गवर्नर जो है अपॉइंट करता है प्रोटम स्पीकर को, वो जो है पूरे फ्लोर टेस्ट को यहाँ पे कंडक्ट करता है। तो I hope कि आपको जो है फ्लोर टेस्ट यहाँ पे समझ में आ गया होगा। और महाराष्ट्र में देखो uddhavthackeray की सरकार जो है मुझे तो यहाँ पे नहीं लगता कि बच पाएगी, क्योंकि शिंदे जो है वो भी काफ़ी पावरफुल लीडर है। आ, लेकिन सबसे बड़ी दिक्कत पॉलिटिक्स में यही होती है कि थोड़ी सी जो प्रॉब्लम्स होती हैं उसकी वजह से जो पूरी पार्टी है मतलब पूरा स्टेट को जो है यहाँ पे सफ़र करना पड़ेगा। अब देखो हुआ क्या अभी चल के कि फिर से जो है अगर मान लो प्रॉब्लम आई तो चुनाव होंगे तो पैसा जो है इसमें बहुत ज़्यादा खर्च होगा। वैसे ही अगर आप देखोगे तो कई सारे स्टेट्स ऐसे हैं जो कि अपनी हैसियत से ज़्यादा जो है यहाँ पे लोन ले रहे हैं। तो ये भी आर्टिकल जो है मैंने रिसेंटली यहाँ पे डिस्कस किया था। तो दूसरे आर्टिकल पे आते हैं तो भैया शॉर्टफॉल जो है रेन का आपको देखने को मिलेगा, 41% शॉर्टफॉल हो गया है। अब इससे हो क्या रहा है कि जो बुवाई है मतलब जो सोएँगे खरीफ क्रॉप्स की, उसको जो है यहाँ पे इम्पैक्ट पड़ रहा है महाराष्ट्र में। अब देखो होगा क्या, ये देखो ये किसान है यहाँ पे देख रहा है कि पानी कब आएगा, पानी की जो है यहाँ पे कमी हो रही है। अब देखो हो क्या रहा है कि प्रेजेंटली पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी तो है ही महाराष्ट्र में, वो तो महाराष्ट्र फेस कर ही रहा है, लेकिन वहीं जो है पानी की भी कमी आपको देखने को मिलेगी, मतलब रेन की जो है काफ़ी कमी यहाँ पे देखने को मिल रही है। तो खरीफ क्रॉप्स जो हैं उनको जो है सोइंग यहाँ पे नहीं हो पा रही, उनकी बुवाई यहाँ पे नहीं हो पा रही। अब बताओ खरीफ क्रॉप्स जो है कब यहाँ पे सो होती हैं और कब जो है इनको हार्वेस्ट किया जाता है, तो कमेंट बॉक्स में जो है इसका उत्तर जरूर देना। 41.1% जो है डेफिशिएंट आपको देखने को मिलेगा rainfall में, ठीक है। वहीं साउथ वेस्ट monsoon जो है सीजन आ चुका है 23 जून तक अगर आप देखोगे तो 82.5% जो सरप्लस पानी है वो आपको असम में देखने को मिलेगा। असम में तो बाढ़ भी आ गई, कई सारे लोग जो है यहाँ पे उनकी डेथ भी हो गई, ठीक है। तो मेनली monsoon जो है ये टेक्निकली जो महाराष्ट्र में एंटर हुआ है 10 जून को, और इसने काफ़ी सारे स्टेट को जो है यहाँ पे कवर जो है कर लिया था। लेकिन कई सारी जगहों पे जो है आपको स्कार्सिटी देखने को मिलेगी, कई सारी जगह पे जो है सिर्फ आपको शावर्स देखने को मिलेंगे, मतलब प्रॉपर जो है पानी यहाँ पे नहीं गिरा। तो बहुत सारे फार्मर जो है यहाँ पे इंतजार कर रहे हैं कि पानी प्रॉपर करेगा तो हम जो है यहाँ पे बुवाई कर लेंगे, ठीक है। तो मेन वरी यहाँ पे यही है खरीफ क्रॉप्स की कि पल्सेस, इसके अलावा जो पर्टिकुलरली मूंग और जो ग्रीन ग्राम है, उड़द की दाल है जिसको हम ब्लैक ग्राम कहते हैं, तो इनको जो है यहाँ पे कब जो है ये सो करेंगे, ठीक है। नॉर्मली जो है मूंग और उड़द जो है यहाँ पे 2 एकड़्स में जो है यहाँ पे बुवाई होती थी, ठीक है। तो अब जो है यहाँ पे काफ़ी जो है कॉम्प्लेक्स हो गया है, तो इसको जो है यहाँ पे मंथ एंड में ही जो है यहाँ पे कंप्लीट करना होगा। इसके अलावा कई अगर आप देखोगे तो कई लोगों ने यहाँ पे जो है स्किप कर दिया कि हम जो है दो क्रॉप्स को जो है यहाँ पे क्या प्लांट नहीं करेंगे और प्लांट जो कॉटन है उसको बारह बारह एकड़ में जो है यहाँ पे करेंगे, मतलब सोइंग करेंगे। सोयाबीन जो है यहाँ पे फोर एकड़ में जो है यहाँ पे करेंगे। तो बेसिकली एक किसान जो है यहाँ पे इस चीज़ को यहाँ पे कह रहा है। तो मेनली पानी की जो है काफ़ी जो कमी है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। इसके अलावा जो रीजन है वहाँ पे 10.4 परसेंट जो है आपको नॉर्मल हिस्टोरिक एवरेज जो rainfall है उससे आपको कम देखने को मिलेगी, ठीक है। तो मेनली अगर आप देखो तो विदर्भ में जो है करीब 37.4 परसेंट जो है कम यहाँ पे जो है पानी आपको देखने को मिलेगा। इसके अलावा 51.4 परसेंट जो है आपको मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र में यहाँ पे देखने को मिलेगा। मतलब मेनली कहीं ज़्यादा है कहीं कम है। तो सफिशिएंट रेंज जो है यहाँ पे थर्ड वीक ऑफ जून जो है यहाँ पे अगर आई तो बिल्कुल ठीक है, क्योंकि मूंग और उड़द के लिए ये जो है बिल्कुल यहाँ पे ठीक होगा। लेकिन बहुत ही कम समय जो है यहाँ पे मिलेगा, सेवेंटी टू एट्टी डेज यहाँ पे मिलेंगे जिसमें जो है हम सोइंग कर पाएँ, मतलब दाल की, ठीक है। तो प्रेजेंटली अगर आप देखोगे तो जो वाटर डेफिशिएंसी है उसकी जो है काफ़ी समस्या आपको देखने को यहाँ पे मिलने वाली है। तो बेसिकली इसी चीज़ को जो है यहाँ पे कहा जा रहा है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो हाउ टू ट्रेन कर्मयोगी, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। बेसिकली कर्मयोगी जो है एक प्रोग्राम था, भारत सरकार ने जो है इसको लॉन्च किया था, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एक प्रोग्राम था मिशन कर्मयोगी प्रोग्राम। और इससे जो सिविल सर्विस कैपेसिटी है उसको जो है यहाँ पे एनहांस किया जाएगा, उसको जो है यहाँ पे बिल्ड किया जाएगा। और रिसेंटली करीब 47 मिलियन डॉलर का जो है बूस्ट मिला है वर्ल्ड बैंक से। और प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी यहाँ पे ये कहते हैं कि हमको जो है इस तरीके के चैंपियन यहाँ पे बनाने हैं जो कि इस तरीके से मतलब कैपेसिटी बिल्डिंग हमको करनी है जिससे जो है हम प्रॉपर यहाँ पे गवर्नेंस दे पाएँ। 2004 में जब चीफ मिनिस्टर रहे ये गुजरात के, उस समय जो है इन्होंने चिंतन शिविर को भी जो है लॉन्च किया था, जिससे जो पॉलिसीज हैं उसको यहाँ पर डिस्कस किया गया मिनिस्टर से और जो ब्यूरोक्रेट्स हैं उनसे यहाँ पर डिस्कस किया गया। तो प्रेजेंट अगर आप देखोगे तो सरकार को एक बहुत ही अच्छा जो है यहाँ पे कैपेसिटी को जो है डेवलप करना चाहिए, क्योंकि सिचुएशन अगर आप देखोगे तो वो दिन पर दिन कॉम्प्लेक्स यहाँ पे होती जा रही है। ना मिशन कर्मयोगी है क्या? तो ये एक नेशनल प्रोग्राम है सिविल सर्विसेज कैपेसिटी बिल्डिंग के लिए, इसको N P C S C B कहा जाता है। ये एक रिफॉर्म इंडियन ब्यूरोक्रेसी में यूनियन कैबिनेट ने जो है इसको सेकेंड सितंबर 2020 को लॉन्च किया था। ये जो मिशन है ये बेसिकली इंडियन सिविल सर्विसेज के लिए जो है ले डाउन किया गया है। जैसे कैपेसिटी बिल्डिंग होगी, इसके अलावा हम जो है गवर्नेंस गवर्नेंस जो है उसको जो है हम एनहेंस कर पाएंगे, मतलब लोगों तक अच्छे अच्छे से अच्छी सर्विसेज जो है यहाँ पे हम दे पाएंगे। इसको जो है केंद्र सरकार का जो यूनिट यूनियन कैबिनेट है उसने लॉन्च किया था। इसका एम क्या है कि नया नेशनल आर्किटेक्चर जो है सिविल सर्विसेज का यहाँ पे डेवलप करना, ठीक है, कैपेसिटी बिल्डिंग को यहाँ पे डेवलप करना, इंस्टीट्यूशनल और जो प्रोसेसेस लेवल है उन सबको जो यहाँ पे एनहेंस करना। इसके अलावा ये करीब 40 लाख जो सेंट्रल एम्प्लॉयज़ हैं 2020 से 2025 तक उनको जो है पूरे तरीके से यहाँ पे कवर करेगा। इसमें से स्पेशल पर्पस, स्पेशल पर्पस जो है व्हीकल है, बेसिकली ये एक नॉन प्रॉफिट कंपनी है जिसको जो है सेटअप किया गया है जो कंपनी एक्ट 2013 है उसके अंदर में जो जो है इस पूरे मिशन को यहाँ पर रन करेगी। इसके अलावा जो एसपीपी है ये आई जी ओ टी कर्मयोगी को भी जो है मैनेज करेगी। बेसिकली एक ऑनलाइन ट्रेनिंग डिजिटल प्लेटफॉर्म है जो कि सभी लोग जो है यहाँ पर ट्रेनिंग लेंगे ना। अब भारत सरकार यहाँ पे ये कह रही है कि रिसेंटली जो है मिशन कर्मयोगी प्रोग्राम जो है उसको करीब 47 मिलियन डॉलर का जो है बूस्ट मिला है वर्ल्ड बैंक से। अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 2004 में जब गुजरात के चीफ मिनिस्टर रहे तभी जो है उन्होंने एक शिविर को जो है लॉन्च किया, चिंतन शिविर, जिसमें जो है पॉलिसीज को जो है मिनिस्टर ब्यूरोक्रेट्स के साथ जो है यहाँ पे क्या किया था उन्होंने डिस्कस किया था। लेकिन अब यहाँ पे आप बोलोगे कि पहले क्या होता था, मतलब 1985 के पहले यहाँ पे क्या पोजी-, मतलब, अ, पोजीशन थी, तो 1985 के पहले कैपेसिटी बिल्डिंग जो है ये हायर सिविल सर्विसेज को जो है मेनली 2 ईयर का जो है इंडक्शन ट्रेनिंग यहाँ पे दी जाती थी। वहीं लोअर सिविल सर्विसेज जो है उनको कोई भी ट्रेनिंग यहाँ पे प्रोवाइड नहीं की जाती। मतलब जो upsc यहाँ पे क्लियर करते हैं, ठीक है, मतलब जो upsc यहाँ पे क्लियर कर रहे हैं तो जो आईएएस बन रहे हैं उनको जो है यहाँ पे क्या है हर 2 साल में यहाँ पे और ट्रेनिंग प्रोवाइड करी जा रही है। लेकिन जो लोअर ग्रेड के ऑफिसर हैं, ठीक है, मान लो जो कोई पोस्टल सर्विस में सेलेक्ट हो गया तो उसको जो है यहाँ पे प्रॉपर ट्रेनिंग दी नहीं जा रही, मतलब उसको जो है यहाँ पे एक बार ट्रेनिंग दे दी उसके बाद जो है उसको यहाँ पे ट्रेनिंग दी ही नहीं जा रही। इसके अलावा आईएएस में भी ऐसा नहीं कि हर किसी को यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट या कलेक्टर यहाँ पे बना दिया जाता है, नहीं, कई लोग जो है यहाँ पे लोअर लेवल पे भी रहते हैं, ठीक है, तो उनको भी जो है यहाँ पे ट्रेनिंग प्रॉपर जो है प्रोवाइड करनी चाहिए। इसके अलावा 1985 में तो भारत सरकार जो है यहाँ पे रिकग्नाइज किया कि 2 ईयर का जो इंडक्शन ट्रेनिंग है वो इनसफिशिएंट है सीनियर ऑफिसर्स के लिए। तो I, I S, I S officer जो है उनको मैंडेट किया गया कि उनको जो है एक वीक लॉन्ग ट्रेनिंग जो है एनुअली यहाँ पे क्या करना होगा, अटेंड करना होगा। मतलब 4 वीक की जो है ट्रेनिंग होगी जिससे जो है प्रॉपर लर्निंग जो है हम यहाँ पे दे पाएंगे। तो पीरियोडिकली जो है यहाँ पे चीज़ें चलनी चाहिए। पीरियोडिकली अगर ट्रेनिंग जो है यहाँ पे मिल पाएगी, पीरियोडिकली जो है जानकारी यहाँ पे मिलती रहेगी, तो उससे जो है प्रॉपर जो है गवर्नेंस हम लोगों तक पहुँच पाएंगे। अब 2000 का दशक आया तो, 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 तो 2000 में यहाँ पे क्या होता था, तो गवर्नमेंट जो है यहाँ पे लॉन्च करती है एक, अ, long professional programme public policy के लिए। तो I am Bangalore में लॉन्च किया गया, ठीक है, I am Ahmedabad में किया गया, एम डी आई गुड़गांव में किया गया, तेरी यूनिवर्सिटी में किया गया। तो गवर्नमेंट जो है फर्दर यहाँ पे स्टैंडर्ड करती है कि भैया आई ए एस ऑफिसर्स को जो है हम ट्रेनिंग प्रोवाइड करेंगे। तो यहाँ पे कई सारे फेजेस में जो है इन सबको यहाँ पे लॉन्च किया गया था। 3 डिफरेंट पॉइंट्स जो है कैरियर के हमको देखने को यहाँ पे मिलते हैं। अब आज प्रेजेंट में इसकी क्या सिचुएशन है, तो मेनली टुडे अगर आप देखोगे तो ग्रोथ और एम्बिशन जो है ये मैसिव स्केल पे आपको देखने को मिलेगी। तो प्रेजेंटली कैपेसिटी बिल्डिंग पे जो है काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे वर्क किया जा रहा है, लेकिन सिर्फ जो ब्यूरोक्रेटिक लेवल है उस पे यहाँ पे ज़रूरत नहीं कैपेसिटी बिल्डिंग की, ठीक है, उसके साथ साथ पॉलिटिकल लेवल पे भी जो है बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि डेमोक्रेसीज जो है यहाँ पे मैच्योर होती जा रही हैं, इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव जो हैं उनको एक बहुत ही प्रोडक्टिव रोल जो है पॉलिसी मेकिंग में प्ले करना है, ठीक है। और ये जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है, क्योंकि अगर आप देखोगे तो जो आज के समय अगर आप देखोगे जो यूथ है और जो लोग हैं वो काफ़ी ज़्यादा जो है एक्टिव आपको देखने को मिलेंगे, वो भी काफ़ी सारी जानकारी जो है यहाँ पे रखते हैं। तो प्रेजेंटली अगर आप देखो जो रिप्रेजेंटेटिव हैं उनको भी जो है यहाँ पे पॉलिसी मेकिंग का जो पूरा सेंस यहाँ पे होना चाहिए, पूरी जो पॉलिसीज उनको किस तरीके से यहाँ पे डेवलप करना है उसके बारे में यहाँ पे इनको सोचना चाहिए। इसके अलावा जो ये प्रोग्राम है ना कि हम बिल्ड कैपेसिटी को जो है यहाँ पे बनाएंगे तो फ्यूचर वर्क के लिए जो है यहाँ पे रियलाइज़ करना चाहिए कि आने वाले समय में किस तरीके से जो है फ्यूचर होगा, किस तरीके से जो है काम किया जाएगा, ठीक है। इसके अलावा एक प्रॉपर तरीके का जो है यहाँ पे आ, मतलब फ्रेमवर्क को जो है डेवलप करना चाहिए। इसके अलावा एक पूरी इस तरीके से यहाँ पे कमांडो की चेन बनानी चाहिए जिससे जो इनका कैप्टन है वो बिल्कुल जो है यहाँ पे नेशनल गोल तक इनको पहुँचा दे। तो मेनली यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि शिप का ड्राइवर जो है इस तरीके से यहाँ पे होना चाहिए जो सभी लोगों को साथ लेके चले और प्रॉपर जो है पॉलिसीज़ को यहाँ पे फॉर्म कर पाए। इसके अलावा अगर आप देखो तो माइंडसेट भी जो है ये इस तरीके का होना चाहिए कि वो जो क्रिटिकल फोर मतलब क्रिटिकल जो थ्रेट्स हैं उनको जो है पहले ही यहाँ पे फोरकास्ट कर ले, ठीक है। प्रेजेंटली अगर आप देखोगे तो यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि आने वाले समय में चाइना जो है एग्रेसिव भी हो सकता है, बाजू में पाकिस्तान भी है। तो मेनली इस तरीके से जो है हमको पॉलिसीज़ को फ्रेम करना चाहिए कि हमको जो है आने वाले समय में कम से कम जो है समस्याएं हों, मतलब हम थ्रेट के लिए जो है पहले ही यहाँ पे प्रॉपर प्रिपेयर रहें। इसके अलावा अगर आप देखोगे तो बेसिकली जो फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं उनके लिए भी जो है यहाँ पे इस तरीके का डेवलप करना चाहिए फ्रेमवर्क कि उनकी सेल्फ रिस्पेक्ट भी यहाँ पे हो, लोग उनकी जो है यहाँ पे वैल्यू भी करें। इसके अलावा जो पुलिस कांस्टेबल है, पटवारी से ग्राम सेवक है, फ्रंट लाइन क्लर्क्स हैं, ऑफिस प्यून है, पोस्टमैन है, इन सब की भी जो है यहाँ पे सेल्फ रिस्पेक्ट होनी चाहिए, ठीक है। मेनली क्योंकि इनको अगर आप देखो तो इनका जो रोल है वो आपको पब्लिक मैनेजमेंट में काफ़ी ज़्यादा जो है देखने को मिलेगा, ठीक है। इस पूरे जो गवर्नमेंट का जो पूरा सर्कल चलता है उसमें जो छोटे छोटे वर्कर्स हैं, पटवारीज हैं, कांस्टेबल हैं, ग्राम सेवक हैं, फ्रंटलाइन क्लर्क्स हैं, ऑफिस प्यून है, इनका भी जो है आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल जो है देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे कि सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि भारत सरकार के पास सब कुछ है, भारत के पास ऑलरेडी सब कुछ आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। हमको सिर्फ क्या करना है, अपनी कैपेसिटी बिल्डिंग को जो है एनहेंस करना है। एग्जिस्टिंग जो इंस्टीट्यूशन है, एजुकेशनल सेंटर है, इसके अलावा जो अवेलेबल एक्सपर्टीज़ है हमारे पास, जो नॉलेज है हमारे पास, उसको जो है प्रॉपरली अगर ट्रेनिंग यहाँ पे डेवलप कर दी जाए, मतलब प्रॉपर जो है ट्रेनिंग यहाँ पे प्रोवाइड करी जाए हर एक ग्रेड्स को, मतलब सिविल सर्वेंट जितने भी हैं उनको प्रॉपर तरीके से यहाँ पे जो है और ट्रेनिंग यहाँ पे प्रोवाइड करी जाए, तो उससे जो है काफ़ी ज़्यादा चीज़ें जो है यहाँ पे एनहेंस हो सकती हैं और हम जो है और यहाँ पे डेवलप कर सकते हैं। और नेक्स्ट अगर हम बात करें तो सेम सफरिंग यहाँ पे बताई जा रही है, government must help build resilience against recurring floods, put warning system, long term mitigation measure in place. तो मेनली यहाँ पे हो क्या रहा है, जिस तरीके से महाराष्ट्र में आपको कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिलेगा, अब महाराष्ट्र में हुआ क्या कि महाराष्ट्र के जो नेता है वो असम में जाके यहाँ पे बैठ गए और असम में आपको पता है किस तरीके की बाढ़ जो है आपको देखने को मिलेगी। तो ब्रह्मपुत्र, बराक और जो उनके ट्रिब्यूटरीज हैं, इतना मैसिव जो है फ्लड यहाँ पे लेके कि सौ से ज़्यादा लोगों की जो है यहाँ पे जान चली गई, ठीक है। इसके अलावा काफ़ी सारे लैंडस्लाइड जो है यहाँ पे देखने को मिले, कई सारे फ्लड जो है यहाँ पे देखने को मिले। करीब तीस डिस्ट्रिक्ट जो है असम के, वहाँ पे आपको जो है काफ़ी प्रॉब्लम जो है देखने को मिलेगी, कई सारी जगहों पे यहाँ पे पानी भरा हुआ है। तो जो सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट है उन्होंने कई सारे रिलीफ ऑपरेशन जो है ऑलरेडी यहाँ पे क्या कर दिए हैं, लॉन्च कर दिए हैं। तो आसाम के जो चीफ मिनिस्टर हैं हिमंता बिस्वा शर्मा, उन्होंने जो है यहाँ पे ये कहा है कि हम जो है कोशिश यहाँ पे कर रहे हैं कि जो परमानेंट सॉल्यूशन है उनको जो है हम यहाँ पे कुछ ना कुछ इंस्टॉल करें। तो बेसिकली भारत तो सरकार जो है यहाँ पे परमानेंट सॉल्यूशन जो है यहाँ पे उनको मतलब इम्प्लीमेंट करना चाहिए, जिस तरीके से स्टेट फ्लड प्रॉब्लम हमको देखने को मिल रही है, ठीक है। और अगर आप देखोगे तो पहले भी कई सारे असम में जो है आपको फ्लड देखने को मिलेंगे। असम में जो है इस तरीके की जो प्रॉब्लम है वो कई बार हमको देखने को मिलती है। ब्रह्मपुत्र का जो फ्लो है वो आपको बरसात में बहुत ज़्यादा जो है देखने को मिलेगा। एक तो देखो सबसे इंपॉर्टेंट बात कि ये पूरा पहाड़ी इलाका है, नॉर्थ ईस्ट जो है आपको काफ़ी ज़्यादा जो है यहाँ पे टेरेन रीजन देखने को मिलेगा, काफ़ी सारे पहाड़ जो है यहाँ पे देखने को मिलेंगे। तो मेनली होता क्या है कि उस तरफ monsoon जब आता है ना तो बहुत ज़्यादा जो है पानी यहाँ पे गिरता है। तो मेनली यहाँ पे इसी चीज़ को कहा जा रहा है कि हमको जो है प्रॉपर यहाँ पे स्ट्रक्चर को जो है डेवलप करना चाहिए। प्रोडिकली जो है बेसिकली जो फ्लड्स का जो है यहाँ पे प्रॉपर मैनेजमेंट हमको करना चाहिए, ठीक है। और मेनली प्रेजेंटली अगर आप देखोगे तो क्लाइमेट चेंज जो है सबसे ज़्यादा इशू है। तो असम का जो फ्लड मैनेजमेंट डाटा है वो यहाँ पे ये शो करता है कि हमको जो है इनको यहाँ पे बहुत ही सीरियसली जो है लेना चाहिए। लास्ट ईयर अगर आप देखोगे तो स्टेट वाटर रिसोर्स मिनिस्ट्री जो है, मिनिस्टर जो है पीयूष हजारिका, उन्होंने यहाँ पे इन्फॉर्म भी किया था असम असेंबली को कि बेसिकली जो है यहाँ पे काफ़ी सारे केसेस जो है हमको देखने को मिलते हैं। स्टेट डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने भी जो इस चीज़ को यहाँ पे कहा था कि भैया फ्लड जो है बहुत ज़्यादा यहाँ पे आते हैं, कई सारे लोग की जो है यहाँ पे डेथ होती है। तो यहाँ पे इसी चीज़ को कहा जा रहा है कि हमको प्रॉपर जो है यहाँ पे चीज़ों को जो है फॉर्म करना चाहिए। और देखो मैं यहाँ पे ये कहूँगा कि असम को जो है उड़ीसा से यहाँ पे सीखना चाहिए। असम में, उड़ीसा में अगर आप देखो तो किस तरीके से सुनामी वगैरह आते हैं, फ्लड्स वगैरह आते हैं, तो उन्होंने जो है प्रॉपर यहाँ पे इन सब चीज़ों को मेंटेन करके रखा हुआ है। लेकिन वहीं अगर आप देखोगे तो दोनों की ज्योग्राफी में जो है काफ़ी ज़्यादा अंतर भी आपको देखने को मिलेगा। तो मेनली जो अर्ली वार्निंग सिस्टम है उन सबको जो है असम में यहाँ पे इन्फॉर्म करना चाहिए, प्रॉपर जो है यहाँ पे लोगों को जो है चीज़ें यहाँ पे व्यवस्थाएं करनी चाहिए। मतलब डिजास्टर मैनेजमेंट जो अथॉरिटी है उसको यहाँ पे पूरी तरीके से जो है तैयारी रखनी चाहिए, क्योंकि हर साल अगर आप देखोगे तो असम में आपको जो है प्रॉब्लम देखने को मिलेगी ही, ठीक है। और यहाँ पे देखो ये भी चीज़ कही जा रही थी कि जो गुवाहाटी है उसको स्मार्ट सिटी जो है 2025 तक यहाँ पे बनाया जाएगा। लेकिन इस तरह की सिचुएशन आपको देखने को मिलेगी कि मार्च से मई में करीब 62% जो है मोर देन यूजुअल जो है rainfall आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। तो बेसिकली जो है मेनली इसी चीज़ को यहाँ पे कहा जा रहा है कि इस तरीके के मेजर जो है हमको लेने चाहिए कि फ्लड जो वार्निंग सिस्टम है उनको यहाँ पे इंस्टॉल करना चाहिए, पीपल की जो है शिफ्टिंग यहाँ पे कर देनी चाहिए, लाइफ स्टॉक को जो है सेफर लोकेशन पे यहाँ पे जो है शिफ्ट कर देना चाहिए, ठीक है। सो बेसिकली इसी चीज़ को जो है यहाँ पे कहा जा रहा है जिससे जो है हम फ्लड को यहाँ पे रोक पाएँ। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो फर्टिलाइजर पिंच के बारे में यहाँ पे कहा गया है। अब देखो हो क्या रहा है कि प्रेजेंटली अगर आप देखोगे तो भारत जो है बहुत ही भारी मात्रा में फर्टिलाइजर को जो है इंपोर्ट कर रहा है, ये आप देख सकते हो।
ठीक है, ये जो पूरा मैप है ना, इससे आप यहाँ पे देख सकते हो import of fertiliser and inputs. तो मेनली जो है यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे क्या किया जा रहा है, 2020-21 में देखोगे, 2021-22 में, 2020-21 में हमने कम ही जो है यहाँ पे इंपोर्ट किया, लेकिन 21-22 में डबल जो है, मतलब मैं कहूँगा डबल भी नहीं, चार गुना जो है यहाँ पे इंपोर्ट किया हुआ है। ठीक है, तो इसी चीज़ को यहाँ पे बताया जा रहा है। और देखो यूरिया जो है सबसे ज़्यादा जो है हम क्या करते हैं, इंपोर्ट जो है यहाँ पे करते हैं। तो मेनली यूरिया, फिर डैप, फिर एम एम ओ पी, ठीक है, इसके अलावा जो है काफ़ी सारी चीज़ें जो है आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगी। तो ये डिपार्टमेंट ऑफ फर्टिलाइजर ने जो है इसको यहाँ पे पब्लिश जो है किया हुआ है। तो बेसिकली भारत के जैसा कोई देश नहीं है जो कि यहाँ पे फार्मिंग पे जो है निर्भर हो। करीब 169.3 मिलियन हेक्टेयर जो है ये 2019 में लैंड जो है यहाँ पे क्रॉप कल्टीवेशन के लिए यूज़ की जाती थी। ठीक है, जो यूएस से, चाइना से, रशिया से, ब्राज़ील से, इन सबसे जो है सबसे ज़्यादा आपको देखने को मिलेगी। वहीं अगर हम पेरेनियल हिमालयन रिवर को देखते हैं तो एवरेज rainfall जो है हमको नियरली 1200 mm जो है देखने को मिलती है, जो कि रशिया में जो है 475 mm आपको देखने को मिलेगी, चाइना में 650 आपको देखने को मिलेगी, यूएस में 750 आपको देखने को मिलेगी। और वहीं अगर आप देखोगे तो इंडिया में जो वाटर बेसिकली जो लैंड वाटर है और जो सनशाइन है वो आपको जो है काफ़ी यहाँ पे ठीक ठाक जो है यहाँ पे देखने को मिलेगी, मतलब वाइब्रेंट एग्रीकल्चर जो है हमको यहाँ पे देखने को मिलता है। अब क्या है कि तीन हज़ार ईयर्स अगर आप देखोगे और उसके पहले अगर आप देखोगे तो मेनली एक रिसोर्स जो है सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे लिए ना। यहाँ पे इसी चीज़ को कहा जा रहा है कि जिस तरीके से भारत जो है यूरिया को यहाँ पे इंपोर्ट कर रहा है, मतलब फर्टिलाइज़र को हम जो है यहाँ पे इंपोर्ट कर रहे हैं, ये काफ़ी डिजास्टर सिचुएशन जो है ला सकता है। और देखो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि हमारे पास अगर आप देखोगे तो काफ़ी सारी रिवर्स हैं जहाँ से जो है मिनरल्स बहुत ज़्यादा आते हैं, मतलब मेनली जो एग्रीकल्चर है वो रिवर्स पे ही यहाँ पे डिपेंड करता है, मतलब पानी पे ही यहाँ पे डिपेंड करता है। तो जब monsoon आता है तो जो रिवर्स यहाँ पे बहती है वो काफ़ी सारे मिनरल्स को जो है यहाँ पे लेके आती है, तो जिससे जो है खेती में काफ़ी हेल्प मिलती है। लेकिन वहीं अगर आप देखो तो इतना फर्टिलाइज़र का जो है हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं, इतना यूरिया का जो है हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं, जिससे जो है आने वाले समय हमको काफ़ी जो है प्रॉब्लम यहाँ पे देखनी कर सकती है। तो बेसिकली यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ऐसा बताया जाए कि दो हज़ार इक्कीस बाईस में इंडिया ने जो है twenty three point forty two metric ton जो है लिक्विफाइड नेचुरल गैस को इंपोर्ट किया, एल एन जी को यहाँ पे इंपोर्ट किया। ठीक है, इसके अलावा पेट्रोलियम मिनिस्ट्री का अगर आप डाटा देखोगे तो ये भी यहाँ पे बताते हैं कि भारत जो है बहुत ही बड़े लेवल पे जो है यहाँ पे इंपोर्ट करता है। और देखो सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे ये भी है कि किसानों को जो है फर्टिलाइज़र सस्ता भी पड़ता है। उसका रीज़न यहाँ पे ये है कि भारत यहाँ पे इम्पोर्ट तो करता है, लेकिन भारत जो है सब्सिडी सब्सिडी भी यहाँ पे देता है। तो लोगों को जो फार्मर्स हैं उनको कम प्राइस में जो है यहाँ पे क्या किया जाता है, जो फर्टिलाइज़र है, जो यूरिया है, वो यहाँ पे जो है प्रोवाइड किया जाता है। तो मेनली अगर आप देखोगे तो डोमेस्टिक जो मैन्युफैक्चर जो मैन्युफैक्चर इम्पोर्ट है बेसिकली केमिकल का, तो फॉस्फोरिक एसिड का, अमोनिया का, ये जो है आपको यहाँ पे जो है काफ़ी ज़्यादा जो है देखने को मिलेगा। इवन जो यूरिया है उससे आपको कम देखने को मिलेगा, लेकिन इसका जो है काफ़ी ज़्यादा जो है आपको यहाँ पे देखने को मिलने वाला है। तो मेनली इसी चीज़ को यहाँ पे कहा जा रहा है कि बेसिकली भारत को जो है जो यूरिया भी जो है अपनी डिपेंडेंसी यहाँ पे कम करना चाहिए। इसके अलावा जो नैनो यूरिया है, जो रिसेंटली जो है उसका प्लांट आपको गुजरात में देखने को मिलेगा, तो उसको भी जो है हमको यहाँ पे यूज़ करना चाहिए। तो इसी चीज़ को जो है यहाँ पे बताया गया है। तो बेसिकली यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि जिस तरीके से भारत करंट जो है कॉस्ट यहाँ पे फर्टिलाइज़र को इम्पोर्ट कर रहा है और सब्सिडी सब्सिडी भी जो है यहाँ पे दे रहा है, तो उससे जो है ये काफ़ी ज़्यादा जो है प्रॉब्लमेटिक होगा। तो इसको जो है यहाँ पे कैप करना चाहिए, मतलब हमको जो है इस पर यहाँ पे रोक लगानी चाहिए, ठीक है। तो इसी चीज़ को जो है यहाँ पे कहा जा रहा है। नेक्स्ट है preparing soil for the future. आपको पता होगा कि मेनली जो है फूड सिक्योरिटी काफ़ी सारी प्रॉब्लम जो है आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी, ठीक है। तो फूड सिक्योरिटी जो है सबसे बड़ा जो है कोर इंडिकेटर है यहाँ पे इकोनॉमिक डेवलपमेंट का। हम कब ये बोलते हैं कोई भी देश यहाँ पे विकसित है, जब यहाँ पे खाने पीने के पूरे जो है संसाधन हो, इसके अलावा हॉस्पिटलाइजेशन हो, मतलब प्रॉपर फैसिलिटीज जो है अवेलेबल हो। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट है खाना। अगर खाना ही यहाँ पे नहीं मिल रहा है देश के लोगों को, तो वो जो है कहाँ तक यहाँ पे सर्वाइव कर पाएंगे। जब वो खाना ही नहीं खाएंगे तो उनकी हेल्थ यहाँ पे नहीं बनेगी, हेल्थ नहीं रहेगी तो उनको काफ़ी सारी जो है यहाँ पे हेल्थ इश्यूज भी हमको देखने को मिलेंगे। तो इसी चीज़ को यहाँ पे कहा जा रहा है कि अब जो है हमको सॉइल को जो है यहाँ पे बचाना चाहिए फ्यूचर के लिए, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट अगर आप की एलिमेंट्स देखोगे सस्टेनेबल फूड प्रोडक्शन के लिए तो वो है हेल्दी सॉइल। अगर हेल्दी सॉइल जो है सही है तो बिल्कुल जो है यहाँ पे फूड भी अच्छा होगा। 95% जो है ग्लोबल फूड प्रोडक्शन जो है वो सॉइल पर डिपेंड करता है। और करंट स्टेटस अगर आप देखोगे तो सॉइल का जो स्टेटस है वो धीरे धीरे जो है वर्स यहाँ पे होता जा रहा है। सॉइल डिग्रेडेशन जो है आज के समय सबसे बड़ी जो है समस्या आपको देखने को मिलेगी। इनफैक्ट जो है जो दिशा फाउंडेशन के जो वो हैं विशेष जग्गी, ठीक है, सदगुरु विशेष सदगुरु जग्गी, तो वो भी जो है यहाँ पे सेव द सॉइल एक कैंपेन जो है यहाँ पे चला रहे हैं। तो प्रेजेंटली यहाँ पे यही कहा जा रहा है कि about one third of the earth soil is already degraded and alarming, about ninety percent could be degraded by twenty fifty. तो इस चीज़ को जो है बहुत अच्छे से ध्यान रखना कि अभी ऑलरेडी दो तिहाई जो सॉइल है वो यहाँ पे डिग्रेड हो चुकी है। आने वाले समय में 2050 तक 90% जो सॉइल है वो यहाँ पे डिग्रेड हो जाएगी, तो जो कि काफ़ी अलार्मिंग है, ठीक है। भारत में अगर आप देखोगे तो 155 मिलियन हेक्टेयर जो है भारत में ये डिग्रेडेशन की जो है और आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। और ये एस्टिमेट किया जा रहा है 96.40 मिलियन हेक्टेयर, अबाउट 30% जो है ये टोटल ज्योग्राफिकल एरिया का ये जो है लैंड डिग्रेडेड हो चुकी है, मतलब ये इफेक्ट जो है यहाँ पे हो चुकी है। और ग्लोबली अगर आप देखोगे तो जो बेसिकली बायोफिजिकल स्टेटस है वो यहाँ पे ये बताता है कि काफ़ी सारी जो लैंड है वो यहाँ पे जो है डिग्रेड होती जा रही है। इसके अलावा जो फूड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन है, स्टेट लैंड और सॉइल वाटर की जो है ये आपको रिपोर्ट देखने को मिलेगी। तो मेनली जो है ये अब समय आ चुका है कि हमको कलेक्टिवली जो है ग्लोबल एक्शन जो है लेना चाहिए, सबको मिलकर जो है यहाँ पे काम करना चाहिए। जो सिविल सोसाइटीज़ हैं, जो गवर्नमेंट है, उन सबको मिलकर जो है यहाँ पे काम करना चाहिए, क्योंकि ये जो है अलार्मिंग है। इससे क्या होगा, अगर मान लो इस तरीके से पूरी सॉइल डिग्रेड होती गई तो हमको जो है यहाँ पे फूड सिक्योरिटी में थ्रेट हमको देखने को मिलेगा। मतलब आने वाले समय में हमको खाने की जो है कोई भी यहाँ पे व्यवस्था नहीं होगी। इसके अलावा ये एनवायरनमेंट को भी जो है सीरियसली जो है डैमेज कर सकता है। तो मेनली इसी चीज़ को जो है यहाँ पे कहा जा रहा है। तो एक जो सॉइल है मेनली वो जो है सबसे इंपॉर्टेंट जो है आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। तो सॉइल डिग्रेडेशन जो है सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम है। और ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में अगर आप देखोगे तो ऐसा बताया जाता है कि अप्रॉक्सीमेटली 2.3 बिलियन टन जो है ये प्रोजेक्ट किया जा रहा है कि 85% जो है यहाँ पे डिकेड होगा, ठीक है। इसके अलावा दूसरा चैलेंज यहाँ पे ये है कि जो सेलेनाइजेशन हो रहा है ये भी जो है काफ़ी प्रॉब्लम जो है क्रिएट कर सकता है। तो इसके इफेक्ट से 160 मिलियन हेक्टेयर जो है क्रॉपलैंड वो भी जो है वर्ल्ड वाइड यहाँ पे क्या होगी, ये जो है पूरी यहाँ पे ख़राब हो सकती है। सॉइल डिग्रेडेशन जो है यहाँ पे हमको प्रॉपरली जो है एड्रेस उसको करना चाहिए, उसको रिवर्स जो है हमको यहाँ पे करना चाहिए। और director director general of food agriculture organisation जो है एफ ए ओ, मतलब इसका हेडक्वार्टर जो है आपको, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो आपको रोम में जो है देखने को मिलेगा। तो मेनली इसी चीज़ को जो है यहाँ पे ये कह रहे हैं कि भैया अब जो है समय आ चुका है कि हमको क्या करना है कि सॉइल पे जो है फोकस करना चाहिए। Reversing soil degradation is vital if we want to feed a growing global population, protection biodiversity and help address to the plants climate crisis. So basically यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि अब समय आ चुका है कि सॉइल को जो है यहाँ पे रिवर्सिंग करना चाहिए, हमको सॉइल के बारे में जो है सोचना चाहिए, जिससे हम जो ग्रोइंग पॉपुलेशन है उसको यहाँ पे फीड कर पाएँ, बायोडाइवर्सिटी को प्रोटेक्ट कर पाएँ। इसके अलावा जो प्लांट्स जो क्लाइमेट क्राइसिस है ना उसको भी हम क्या कर पाएँ, उसको भी जो है प्रॉपर तरीके से यहाँ पर टैकल कर पाएँ। तो इसीलिए जो है बिल्कुल आने वाले समय में आपको जो है काफ़ी सारी प्रॉब्लम यहाँ पे देखने को मिलेगी। इसके अलावा अगर आप देखोगे तो जो यूनियन गवर्नमेंट है उसने यहाँ पे जो रेवोल्यूशनरी जो सॉइल हेल्थ कार्ड है उसको भी जो है यहाँ पे लॉन्च किया है। इस प्रोग्राम के अंडर में अगर आप देखोगे तो करीब 23 करोड़ को जो फार्मर है वो यहाँ पे जो है सॉइल हेल्थ कार्ड डिस्ट्रीब्यूट किए गए हैं। ये स्कीम जो है यहाँ पे सॉइल की हेल्थ तो इम्प्रूव करेगी ही, इसके साथ साथ जो फार्मर हैं उनको भी जो है यहाँ पे हेल्प करेगी। तो क्रॉप प्रोडक्शन में जो है काफ़ी ज़्यादा जो है आपको इंक्रीज देखने को मिलेगा। उससे होगा क्या कि जो फार्मर है उनको भी जो है यहाँ पे बेनिफिट होगा। तो मेनली सॉइल जो है सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट जो है आपको प्रोडक्शन का जो है देखने को मिलेगा, क्योंकि अगर सॉइल में कोई दिक्कत आ गई ना तो समझ लो कि पूरी जो इकोनॉमी है वो यहाँ पे जो है बर्बाद हो जाएगी, क्योंकि भारत की इकोनॉमी जो है सबसे ज़्यादा एग्रीकल्चर पे यहाँ पे डिपेंड करती है। और भारत की ही नहीं, सभी देशों में अगर आप देखोगे तो अगर एग्रीकल्चर फेल हो गया, ठीक है, मतलब प्रोडक्शन ही नहीं हो रहा, तो फिर कहाँ से जो है खाना आप लेके आओगे। तो इसी चीज़ को जो है यहाँ पे बताया गया है। तो ये था 24 जून 2022 का न्यूज़ एनालिसिस। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको जो है यहाँ पे काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा। आप कमेंट जरूर करिएगा। इसी के साथ ये था इस वीडियो का। सुनने के लिए बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।